दोस्तों देश में बीते कुछ समय में हार्ट अटेक से मौत होने की घटायत तेजी से बढ़ रही है। पहले जहां हार्ट अटेक को बड़े बुड़ों की बिमारी बाना जाता था, वहीं आज कम उम्र के युवा भी इसकी चपेट में आ रहा है। आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि मुंबई जैसे महानगर में पिछले साल छे महीने में कोरोना से उतनी मौत नहीं हुई जितनी हार्ट अटेक से हो गई है। एक RTI में मिली जानकारी में सामने आया कि मुंबई में पिछले साल जनवरी से जून के बीच कोरोना से 10,289 मौते हुई थी जबकि इसी दौरान हार्ट अटेक से मरने वालों की संख्या 17,888 रही। अमेरिका के एक रिसर्च जनरल में छपी एक रिपोर्ट के मताबिक साल 2015 तक भारत में 6 करोड 20 लाक लोगों को दिल से जुड़ी बीमारी हुई थी इन में से 2 करोड 30 लाक लोग ऐसे थे जिनकी उम्र 40 साल से कम है यानी 40-20 दिल के मरीजों की उमर 40 साल से कम है ऐसी एक स्ट स्टड़ी 2018 में भी आई थी तब साइंचरनल लैंसेट ने दिल की बीमारियों से जुड़े 1990 से 2016 तक के आंकड़े जुटाए थे इस स्टड़ी में दावा किया गया था कि 1990 में भारत में होने वाली कुल मौतों में से 15.2 प्रतिशत का कारण दिल से जुड़ी बीमारियां थ थी इनके लावा एक और आखड़ा भी है जो काफी जादा डराता है वर्ल्ल हेल्थ ऑगनाइजिशन की एक रिपोर्ट के मताविक दिल से जुड़ी बीमारियां मौतों का सबसे बड़ा कारण है इनी का नतीजा है कि साल 2019 में दुनिया बर में करीब 1.89.000 मौतें दिल से ज को जिम में एक्सराइस करते समय हाट अटेक आया था इसके लावा कुछ समय पहले टीवी के मशूर एक्टर सिधान तवीर सूरेवंशी को भी जिम में वरक आउट करते समय हाट अटेक आया था और उनकी मौत हो गई थी वहीं गाजियाबाद में 35 साल के जिम ट्रेनर की भी हाट अटेक से मौत हो गई और एक युवक एक्सराइस करके घर पहुचा और सीने में दर्ब के बाद सीडियों से गिर कर उसकी मौत हो गई थी दोस्तों कम उम्रों में हाट अटेक के बढ़ते मामलों ने लोगों के मन में डर पैदा कर दिया है और कई लोगों ने इन सब खबरों के सामने आने के बाद जिम से दूरी भी बना ली है अब लोग ये जाना चाते हैं कि आखर जिम जाने वालों को हाट अटेक और कार्डियो वैस्कुलर संबंदित बीमारियां क्यों हो रही है इसके जोखिम को कैसे कम किया जा सकता है भारत में हाट अटेक के बढ़ हुतरी देखी जा रही है इसके लावा कोरोना महमारी में सुस्त लाइफस्टाइल गलत खान पान और स्ट्रेस लेवल बढ़ने से भी हाट अटेक का खत्रा भी बढ़ा है लोग स्ट्रेस के कारण स्मोकिंग ड्रिंकिंग शुरू कर देते हैं जो हाट संबंदित बीमारिय अब उस कमजोर शरीर पर अगर जरूर से अधिक लोड डाला चाएगा तो वो सही से रिस्वांस करेगा ही नहीं आप मानकर चलें कि एक व्यक्ति जो दो तीन साल से रुनिंग कर रहा है अब अगर उसे पांच किलो मिटर रुनिंग करने के लिए बोला चाए तो वो आसानी पूलना और हिर्दय में ऑक्सीजन की आपूर्ती को प्रभावित करता है जिससे हाट अटेक यह सदन काडियोग डेथ का जोखिम बढ़ सकता है दोस्तों आज की समय में यंगस्टर्स जिम फिटनेस या एप्स बनाने के लिए जाते हैं लेकिन युवाओं को यह जानने की जिम में जाकर दूसरों को देखकर इगो लिफ्टिंग करते हैं और शरीर पर शमता से अधिक लोट डाल देते हैं इस हालत में आपकी बॉड़ी कोलाप्स हो जाती है और बिभिन समस्याएं होने लगती है इसके लाबा दोस्तों आज की समय में जिम में कम उम्र के युवा करना शुरू कर देते हैं अगर सप्ली में नकली है ओवर डोस लिया है या पर शरीर के लिए भय उप्यूक नहीं है अगर इन सब बातों को जानने के बाद भी कोई सप्लीमेंट का यूज करेगा तो उसकी हार्ट रेट हाई होगी ब्लड प्रेशर बढ़ेगा और हार्ट का जोखिम बढ़ जाएगा अकसर देखा जाता है कि लोग जिम में एक्सरसाइज करने जाते हैं तो वो बिना वाउमप के ट्रेट मिल पर दोड़ना शुरू कर देते हैं अब ऐसे में आपकी बाड़ी का हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर नॉमल या रेस्ट की पोजीशन में था लेकिन ट्रेट मिल पर अचानक से दोड़ना शुरू करने पर हार्ट रेट काफी जल्दी बढ़ेगी और कोलैप्स होने का जोखिम काफी अधिक बढ़ चाएगा यह हार्ट संबंदित बीमारियों का सबसे एहम कारण है हलांकि दोस्तों एक्सरसाइज करने से शरी को कई फायदे होते हैं और हर इंसान को कम से कम रोजाना 30-45 मिर्ट तक एक्सरसाइज करनी चाहिए लेकिन एक्सरसाइज का मतलब यह नहीं कि जिम में जाकर हैवी वजन ही उठाएं एक्सरसाइज से मतलब फिजिकल एक्टिविटी से है आप साइकलिंग, स्वेमिंग, गार्डिनिंग, वॉकिंग, जिमिंग या फिर कोई भी फिजिकल एक्टिविटी कर सकते हैं अगर कोई जिम में जाकर exercise कर रहा है तो उसे सीधे जाकर high intensity exercise या ऐसे workout करने से बचना चाहिए जिसमें heart rate अचानक से बढ़ चाती है हमेशा अपने शरीर की शमता के अनुसार ही exercise करें example के तोर पर अगर कोई एक साल से exercise कर रहा है और 50 kg वजन उठा रहा है तो वह प्रैक्टिस से उठा रहा है वहीं अगर आप दो हफ़ते जिम गएं और इतना अधिक वजन उठाने की कोशिश करेंगे तो जाहिर सी बात है कोई ना कोई injury होगी ही इसलिए किसी भी exercise को करते समय अपनी शारीरी किशमता जरूर देखें कोई भी cardiovascular activity जैसे running high intensity exercise आदी को 10 मिनट से अधिक ना करें पहले इन exercise को 2 मिनट से शुरू करें और फिर हर हफ़ते थोड़ा-थोड़ा समय बढ़ाते जाएं exercise उसकी सीमा को किसी certified fitness school के अंडर में रहकर ही बढ़ाएं वहीं जरूरी लगे तो किसी डॉक्टर से मिलें और उन्हें अपनी physical activity से अफ़गत कराएं लोगों की जीवें शहली में बदलाओ भी भारत में हार्ट संबंदित बीमारियों का एक कारण है शारीरिक गतिविदी की कमी कार्ब यूप्ट भोजन unhealthy, processed, ultra processed foods हार्ट संबंदित बीमारियों को नियोता देते हैं इंडियन फूड में लगबग 86 प्रतिशत कार्बोहईडिट होता है प्रोटीन, healthy fat और फाइवर वाले फूड्स को अपनी डाएट में जोड़ें इसी के साथ स्मोकिंग भी हार्ट संबंदित बीमारियों का सबसे बड़ा कारण है और अगर कोई शिराबी पीता है तो उससे उसका बीपी और हार्ट रेट बढ़ जाता है जिसके कारण हार्ट संबंदित बीमारियों का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए हमेशा हेल्दी लाफस्टाइल रखें और गलत खाने पीने की चीजों से दूर रहें हार्ट अटेक से बचने के लिए कम से कम साथ से आठ गंटे की नीन ले और तनाव बिलकुल ना ले इन सबी बातों को फॉलो करने से हार्ट संबंदित बीमारियों के खत्रे को कम किया जा सकता है इन सब के अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखकर आप अपने आपको हार्ट अटेक के खत्रे से बचाय रख सकते हैं दोस्तों जॉर्ज इंसिट्यूट आफ क्लोबल हेल्थ इंडिया की की गई एक स्टडी बताती है कि शहरी भारती रोजाना आस्तन 11 ग्राम नमक, 10 चम्मच चीनी और 32 तेशमलब 6 ग्राम तेल घी का सेवन करते हैं जो आपके हार्ट को नुकसान ना पहुँचाएं इसके लावा स्ट्रेस कम लें, लंबे समय तक तनाओं में रहने से ब्लड कोलेस्टरॉल, ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर बढ़ता है जो दिल से जुड़ी बिमारी का खत्रा बढ़ाता है तनाओं में रहने से लाइफस्टाईल और खानपान भी बिगरता है, सेंटर आफ हीलिंग ने 2020 में दसजार भारतियों पर एक सर्वे किया था, इसमें सामने आया था कि 74 फीस दी भारती तनाओं से जूज रहे हैं, इसलिए आप अपने आपको तनाओं से मुक्त रखें, इ इस लिस्ट में भारत 49 फे नंबर पर था, जबकि डॉक्टरों की सला है कि दिल की सेहत के लिए कम से कम इससे दोगुना चलना चाहिए, लगाधार बैठे रहने या कम चलने से दिल से जुड़ी बीमारिया होने का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए सुबह या शाम को जब भी वक्त लगे तो वाक पर ज़रूर निकलें ताकि आपका हार्ट पूरी तरह से स्वस्त रहे, इन सब के अलावा एक चौका देने वाला आंकडा ये भी है कि भारत में 16 से 44 साल के करीब 25 करोड से जादा लोग स्मोकिंग करते हैं, इस मामले में भारत दुनिया में दूर से न रखना है, तो इन चीजों का ख्याल रखना ही होगा, बाकि आपकी इसके बारे में क्या विचार हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें, भगवान करें, आप सभी का दिन शुब हो